नमस्कार दोस्तों, Ms Classes में आप लोग का स्वागत है और तहे दिल से स्वागत। आई होप है कि आप लोग अच्छे होंगे और सही सलामत होंगे। चलिए आज का जो वीडियो होने वाला है ये जो है ddu university, जिसे हम लोग कहते हैं दीनदयाल GORAKHPUR UNIVERSITY। ठीक, आप लोगों को इसमें बताऊंगा मैं, जैसे मैंने बताया था कि B A, B com, B C A इन सब का तैयारी कैसे करें, आप लोग एंट्रेंस एग्जाम के 2023 में कैसे एडमिशन लें मेन कैंपस में GORAKHPUR UNIVERSITY में, जिसका भी सपना हो। तो ऐसे बच्चों का क्वेश्चन आ रहा था कि सर आप बताइए बीएससी के बारे में, बीएससी के बारे में बताइए और बीएससी बायो में कैसे तैयारी करें या मैथ में कैसे तैयारी करें, किस तरीके से करें कि हमारा जो है अच्छे तरीके से सिलेक्शन हो जाए, किस तरीके से एग्ज़ाम पैटर्न होगा, किस तरीके से आपका सिलेबस आएगा, ये सब सारी चीज़ें बच्चे पूछ रहे हैं। तो मैं अपने हिसाब से जो एक्सपीरियंस मेरे पास है वो शेयर कर रहा हूँ आप लोगों को, और प्रॉपर गाइडेंस के तौर पर सारी चीज़ें यहाँ अवेलेबल होंगी। ठीक, तो चलिए अब बता रहा हूँ मेरे भाई इसके सिलेबस, इसके एग्जाम पैटर्न कैसे क्या होगा, कौन से जो है लैंग्वेज में पेपर आएगा, कितने क्वेश्चंस आएंगे, ये सब सारी चीज़ें। ठीक, तो सबसे पहले आप लोग को बता दूँ कि एग्जाम पैटर्न की जो बातें हैं, एग्जाम पैटर्न, एग्जाम पैटर्न आप लोगों का जो है बता दूं मेरे भाई, आप लोग को जो पेपर होंगे हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होंगे। ठीक, अब आप लोग जान लीजिए जो है exam pattern, same exam pattern चाहे बायो के हो चाहे आप लोग जो है मैथ के हो, सेम एग्जाम पैटर्न वही रहेगा, चाहे बीएससी बायो में एडमिशन लेना चाहते हैं चाहे बीएससी मैथ। ठीक, तो आपको बता दूं एग्जाम पैटर्न क्या है, 100 क्वेश्चन आएंगे आप लोग के एंट्रेंस एग्जाम में, और आप लोगों को बता दूं एक क्वेश्चन जो है आप लोग का 2 नंबर का रहेगा, मतलब टोटल 200 नंबर। अब आपको इसमें एडमिशन लेने के लिए कम से कम जो है 70 प्लस क्वेश्चन आपको सही करना ही होगा। ठीक, आप लोग अगर 70% क्वेश्चन सही करते हैं तो आप लोग का सिलेक्शन जहाँ तक हो जाएगा, थोड़ा बहुत मतलब आप ऊपर भी जा सकते हैं, लेकिन जब यहाँ तक करेंगे तो एक आशा बनाए रहिए कि आप लोग का सिलेक्शन हो जाएगा। अब इसमें सीट आप लोगों की जो है 300 करीबन जो है सीट, जैसे 300 से बढ़ भी सकती है घट भी सकती है, उसी हिसाब से जो है सीटें रहती है आप लोग के दोनों जो है फील्ड में। ठीक, और आप लोग को बता दूं इसमें टाइम जो है पीरियड कितना दिया रहता है, इसमें टाइम आप लोगों का जो है 120 मिनट दिया रहेगा, आप लोगों को मिलेगा टाइम। इसमें आप लोग को जो है क्वेश्चंस को करना है अच्छे तरीके से, और नेगेटिव मार्किंग जो है अच्छे तरीके से बता दूं कि नहीं रहता है, आप लोग नेगेटिव मार्किंग मत सोचिएगा। आप लोग का जो है 4 ऑप्शन आएंगे, ऑप्शन वाले क्वेश्चन आएंगे, 4 ऑप्शन, और एक को आप लोग को जो है करेक्ट करना है। लेकिन ऐसा नहीं है कि नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा, तो आप अच्छे तरीके से पूरा का पूरा करके, करके आइए मेरे भाई। लेकिन जब आपको कभी-कभी दिक्कतें होती है, कब जब कहते हैं बच्चे हमारा इतना ज़्यादा नंबर है और हमसे कम नंबर है, उसका 2 क्वेश्चन 3 क्वेश्चन गलत है, हमसे कम सही है, तो कैसे उसका सिलेक्शन हो जाए हो गया। तो यही मेन पर्पज़ होता है, वहाँ सब चीज़ें ली जाती है मेरे भाई। जब आप लोग का जब मेरिट बनता है तो आप अगर बाय द वे चलिए ठीक है, आप 70 क्वेश्चन करके आए हैं और 30 क्वेश्चन गलत करके आए हैं, ठीक, सत-, सौ में 100 कर दिया, 70 सही 30 गलत है, ठीक। ऐसे एक इंसान जो है आप लोग का 100 करके आया है और 100 में उसका जो है करीबन जो है पचहत्तर सही और पच्चीस गलती, तो इस पचहत्तर वाले का सिलेक्शन हो जाएगा, आपका नहीं होगा, ठीक। नहीं जैसे पचहत्तर नहीं मतलब पैंसठ मतलब सही है, पैंसठ सही है और जो है जो आप लोग का जो है पैंतीस जो है गलती है, तो ये पैंसठ वालों का सिलेक्शन हो जाएगा, आप सत्तर किए रहेंगे आपका नहीं होगा। ये मैंने पैटर्न होता है, ठीक। कभी कभी जब दिक्कतें होती है, जब आप लोग समझ नहीं पाते हैं, तो इसलिए अच्छे तरीके से बढ़िया तरीके से आप कमांड रहे उस पर तभी करके आइए। अब चलिए आप लोग को बता दूँ इसमें सिलेबस क्या आते हैं। तो जो मैथ के स्टूडेंट होते हैं उनका सिलेबस मैं आप लोग को बता दूँ। सबसे पहला आप लोग का जो है जीएस, जिसे हम लोग जनरल साइंस कहते हैं, टेन क्वेश्चन आप लोग का पूछा जाएगा। दूसरा आप लोग को बता दूँ मैथमेटिक्स जो है, मैथ आएगा तो थर्टी क्वेश्चन। और तीसरा आप लोग को बता दूँ जो है फिजिक्स आएगा आप लोग का थर्टी क्वेश्चन, और थर्टी क्वेश्चन मतलब जो है साठ नंबर का, एक क्वेश्चन जो है दो नंबर का। और आप लोग को बता दूँ ऐसे ही केमिस्ट्री थर्टी क्वेश्चन, ठीक। तो टोटल क्वेश्चन आप लोग को बता दूँ कितना हो गया, तो टोटल क्वेश्चन हो गया आप लोगों का हंड्रेड। और आप लोग का बता दूँ टाइम एक सौ बीस मिनट इतने करना। और कहाँ से क्वेश्चन आएगा ये आपका सिलेबस पता चल गया। अब इसी में से आपको बता दूँ जो आप लोग ग्यारह एंड बारह में पढ़े हैं उसी को आप लोग रिवाइज कर लीजिए, वहीं से क्वेश्चन आएगा। इसमें मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स हैं जो आप लोग के जो है इलेवेंथ में ट्वेल्थ में बढ़िया तरीके से अच्छे तरीके से बताए गए कुछ टॉपिक्स हैं मैथ फिजिक्स आप लोग जो है अच्छे तरीके से जानना चाहते हैं, अगर आप लोग को चाहिए तो मैं जो है चार्ट के माध्यम से आपको शेयर कर दूंगा, यहाँ बताने वाला नहीं हूँ अभी। आप लोग seven nine eight five five three five nine nine one पर इस पर एक बार मैसेज करिएगा, व्हाट्सअप करिएगा, आपको शेयर कर दूंगा, ठीक। और आप लोग को बता दूं इसमें जो है जो बायो के स्टूडेंट हैं वो उनका क्या है, तो बायो वाले जो बच्चे हैं आप लोग वही ट्वेल्थ वाला पढ़ेंगे। आप लोग का क्या आएगा आप लोग को बता दूं वही जीएस आएगा, ठीक, जनरल साइंस जैसे हम लोग दस क्वेश्चन। और आप लोग का जो है आएगा बायो दस तीस क्वेश्चन एंड जो है बॉटनी का तीस क्वेश्चन एंड जो है केमिस्ट्री का जो है तीस क्वेश्चन। तो टोटल क्वेश्चन आप लोग का हंड्रेड, ठीक। तो ऐसे ही इसमें से भी आप लोग को ग्यारह एंड बारह का जो है अच्छे तरीके से पढ़ना पड़ेगा, वही ट्वेल्थ लेवल आएगा, बस ज़्यादा कुछ भटकना नहीं नहीं है। और जीएस के जो आप लोग को जो लूसेंट आपके पास हो तो लूसेंट आप लोग थोड़ा बहुत कुछ करके पढ़ लीजिएगा, आप लोग जो है तैयारी में आ जाएंगे, ठीक है। आप लोग करंट अफेयर्स तो मैं पढ़ा ही रहा हूँ, चला रहा हूँ मेरे भाई, वहाँ आप लोग देख लेंगे तो वहाँ से क्वेश्चन फंस जाएंगे। ये चीज़ें जो अच्छे तरीके से मैंने बता दिया मेरे मेरे भाई, मैं खुद बीएससी होल्डर हूँ मैथमेटिक्स से, ठीक। एक्सपीरियंस है मेरा, अच्छे तरीके से पढ़ाता हूँ बच्चों को, जानकारी देता हूँ तो लोगों को पता चलता है, वहाँ से कई है बच्चे निकलते भी हैं बढ़िया तरीके से, तब की बार निकले, ठीक। ऐसे ही अब की बार निकलेंगे। बस विश्वास करिए, भरोसा रखिए, यकीन मानिए, आपका सिलेक्शन होगा, ठीक। तो ये सब सारी चीज़ें थी। अगर आप लोग वास्तव में सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो आपके पास टाइम नहीं है, वन मंथ मान लीजिए है, तो वन मंथ में आपको अच्छे तरीके से बढ़िया तरीके से तैयारी करना है। अब वो कैसे करना है वो तो मैं आप लोग को रास्ता दिखाऊं, लेकिन चलना आपको है उस पर। अब आपकी मजबूरी क्या है, आप कितना टाइम उसको दे पाते हैं, कितने टाइम में आप लोग जो है अपना घर का काम करेंगे, इधर का काम करेंगे, कितना टाइम उस पर फोकस कर पाते हैं पढ़ाई पे अपने। कम से कम आप लोग को बता दूँ चार घंटे तो डेली आप लोग दीजिए, तभी आपका सिलेक्शन होगा।
ठीक, अगर आप लोग अच्छे तरीके से इंटर ट्वेल्थ पढ़े हैं तो आप लोग दो घंटा भी बहुत, ठीक। Thank you, tata, take care, Baba, best of luck. आप लोग का सिलेक्शन होगा, ये मेरी जिम्मेदारी है, बस आप लोग को मेहनत करना पड़ेगा। ठीक, thank you.